चड़सव का कहाना चाहेंगे जिस तरीक से ABB वे जो वरकर है उनके पर टायक वो रहा क्या कहाना चाहेंगे रामबन जिला एक शान्ति प्रिये जिला है यहां पर आज तक इस परकार की जो गटनाएं है बहुत कम देखने को मिलती है प्रन्तु कल की जो गटना हुई है इस गटना करम से लगता है कि पुलीस पबलीक का जो समन हुए है वो बहुत कम है जिसकी वज़ा से यह गटना हुई और नौ से दस गंटे तक राजप्रिय राजमार्ग अवरुद रहा इसकी अगर सारी जिम्यदारी सौंपनी हो जिलाप पुलीस सदिक्षिक पी नित्या जिन्होंने इस गटना करम को रोकने के लिए सही तरह से जो कदम उठाने चाहिए थे वो नहीं उठाए ऐसे पुलीस करमी जिन्होंने वहां हमारी महला कारेकरतों के साथ दक्का मुक्की की है उनको कुरूरता पुरूर जो पीटा है उनके जो फोटो वायरल हुए है उससे लगता है कि इनसानियत नाम की चीज़ कहीं ऐसे पुलीस वालों में है नहीं कि उन्होंने एक नोज़वान बच्चों को इस परकार से पीटा है जैसे चोर को भी नहीं पीटा जाता जबकि पुलीस का वहाँ जो काम है अगर पूरे जिला में देखें तो आज समस्त जिला के लोग जिनके गर राष्टी राजमारक के आसपास हैं उन लोगों की जमीनें भी देखा जाये तो वो यह एक नेशनल हाईवे है उसमें आई हुई है कहीं लोगों को मावजा नहीं मिलता उसके ओपर जब लोग कहीं रोज परकट करते हैं तो पुलीस वहाँ सक्रिय हो जाती है अगर जिसकी 80% से ज़्यादा जमीन उस परजेक्ट में गई है तो नियम है कि ऐसे लोगों को वहाँ रोजगार मिलना चाहिए तो अगर रोजगार के लिए कोई रोज परकट करता है कहीं शड़क पे आता है तो पुलीस की इंटरफेरेंस वहाँ आ जाती है किसकी आड़ में सिर्फ एक नेशनल प्रोजेक्ट की आड़ पुलीस जो है वो उन कंपनियों की कटपुतली बनी हुई है सिर्फ वहाँ की पुलीस एकदम पैसा एंठने के लिए ही काम कर रही है वहाँ के जो समाजिक लोग हैं समाजिक संगठन हैं वहाँ के राजनितिक संगठन हैं या फिर आम लोग हैं उनके साथ पुलीस का कहीं भी समन वए नहीं है मेरा मानना है कि जिलारामबन की संपूर्ण पुलीस की अदलाबदली होनी चाहिए तब ही जाकर यहां पर लोगों को पुलीस के उपर विश्वास बन पाएगा क्योंकि एक शिपाही से लेकर एसपी तक लोग जो है वो उंगली उठा रहे हैं कि पुलीस की जो भरवर्ता है वो हमेशा आम आदमी के उपर है कंपनियों के जो लोग हैं उनको सिर पे बिठा के रखा है जितने भी वहाँ नशे के सोदागर हैं वो सब पुलीस के जेस्ट श्रेस्ट है इस परकार का अगर पुलीस का कारे रहेगा तो पुलीस के उपर अंकुष लगना सभाविक है मैं इस मादेम से इस परदेश के मानी उपरा जेपाल महोदे से अपील करूँगा कि इसके उपर कड़ा संग्यान लेते हुए जो भी दोशी पुलीस कर्मी है जिनोंने शांती पूर्वक सत्य अगरे करते हुए अगलवारती विद्यारती परशद के कारेकरताओं को धक्के मारते हुए पीटते हुए थाने में ले गए और महला कारेकरताओं के उपर भी लाठी चार्ज किया ऐसे सभी पुलीस वालनों को तुरंत सस्पेंट कर देना चाहिए अन्याथा अगर वहां की स्थिति अगर कोई विगडती है तो परशासन उसका जिम्मेदार होगा चार्ज सब जी स्रीके से कल प्रेस कलब में प्रोटेस्ट किया अगर यह प्रशासन को बिश्वास उठ जाता है तो उस तमें ऐसे लोगों को बिश्वास उठ जाता है कि परशासन कुछ नहीं कर रहा उसके लिए इस तरह के परदर्शन होना सभाविक है और अगर यह प्रदर्शन हो रहे हैं तो यह इन प्रशासकों की नलाई की दर्शार है इसलिए इसके उपर अतिशिगर संग्यान लेने की वश्चता है ताकि यह प्रदर्शन यहीं पे रुख जाए